हेलो फ्रेंड्स रसोई रेस्टूरेंट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स आप जाज़ आप लोग के साथ में सेर कर रही हूं नमक की रोटी जो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी तो फ्रेंस मेरे घर में इसे बच्चे मज़े से खाते हैं और टीफिन भी ले जाते हैं तो फ्रेंस आपको जरू ट्रैक रे इस रेसिपी को यह नमक का रोटी बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं और आप टीफिन में बच्चों को आराम से दे सकते हैं तो चलिए हम लोग नमक का रोटी बनाते हैं तो फ्रेंट देखे मैंने आटा ले लिया है यहाँ पे दो कप करीब आटा होगा अब आटे में हम थोड़ा नमक डालेंगे नमक तो फ्रेंट हम आटे में स्वादनुसार नमक डालेंगे स्वादनुसार नमक उसके बाद चार समच भर के इसमें तेल डालेंगे मॉम डालेंगे चार समच भर के तो आप इस चीज को भूले ना जब भी आताम नमक का रोटी बनाए आप उसमें तेल डालना ना भूले तो फ्रेंड देखे मैंने रिफाइन ओईल को चार्च समच भर के डाल दिया आप रिफाइन तेल का ही उज़ करें और देखे मैंने इसको बनाने के लिए देखे एक प्याज कट कर लिया है बारिक पतला पतला हमें प्याज को कट करना है और दो मैंने मिर्च को कट कर लिया है पतला पतला और देखिए धन्या पता थोड़ा से कट कर लिए हैं और आधा टुगड़ा तमाटर को छोड़ा छोड़ा पतला पतला हमें इस तरह मही फैन कट करना है तीन सभी को हम सभी को मिक्स कर देंगे आटे में तो फ्रेंड इन सभी को अच्छे से मिक्स करदेंग सब्सक्राइब सब्सक्राइब संब्सक्राइब सब्सक्राइब और 17 ट्यार करेंगे थोड़ा थोड़ा पाई ड़ालेंगे थाकि गिल्ला ना हो अब नहीं हजादा गिल्ला ओप आफोड़ा से शडल दींदा नफोडी नहीं रोटी वह को जरू ढ chapters और इस रेसिप्री को जरूर ट्रयक करें यह बहुत ही तेस्ति बनता है चलिया अर्ट आनरा यह लेना और यह लेना है अर्टा मैं इतना बढ़ी लिया है और देखिये इसे ज्लेड ज्यादा अब इसमें आटा लगाएंगे तो देखे मैं एक डिबा में आटा रख दिया है और इसे लगा लगा के इसका एक रोटी त्यार करेंगे इसे बेल लेंगे अच्छे से हमें बेलना के से इस बात का आप लोग ध्यान रखें आप फिर आटा लगाएंगे अधर लिए देखिया इसे जाड़ लेंगे ज्यादा नहीं लगाना है नेताब का रोटी अच्छा नहीं बनेगा और इसके बाद इस इसका रोटी बेल लेंगे देखें एसे हमें बेलना है आप लिए गरम हो गया था अब इसमें हम रोटी को रखते हैं अब एक साइड इसे अच्छे से पकने देंगे थोड़ा देर के लिए कुछ सकेंड के लिए पकेगा काई कि मेरा तवाहाल अल्रेडी गरम हो गया था अब इसे पकने में थोड़ा टाइम नहीं लएया कुछ भी टाइम नहीं लाएगा यहां बहुत ही जल्दी रोटी बनती है फ्रेंट्स देखे एक साइड पक गया है जिस्ता रोटी हम लोग बनाते है वैसे इसे पलटना है एक साइड थोड़ा पक गया है अब दूसरे साइड इसे पकाते घुमाते वे एक बार घुमाएंगे देखे थोड़ा पकने देंगे अब इसे थोड़ा पकने देंगे थोड़ देर के लिए उसके बाद इसमें हम आगे का प्रोसिस आप लोगों बताएंगे तो फ्रेंच देखे इधर परख गया है हमने एक साइड पलट दिया था दूसरे साइड भी पक गया देखिए अब तेल को यूज करें रिफायन तेल से सब्सक्राइब आपका रोटी छाने मंजा आएगा भेस्ति थोड़ा पकने देते हैं और थे थोड़ा पलट मिला देदेगें हम तेल को तारू है देखें थोड़ा और जोड़त है यहां पर नहीं भी लगवाद एक चमश में भरके तेल रखा है रिफाइंग तेल और इसे पलते हैं प्रेस करेंगे तर चुल के मदब से देखें इसे एसे दबाएंगे ताकि रोटी अंदर तक पके आपका कच्छना रहें इस बात काव ध् अगर आप चाहें तो मीडियम फ्लेम में में इसे पका सकते हैं धिरे धिरे ताकि आपका रोटी अंदर तक पने तो फ्रेंड्स देखें मेरा रोटी अब त्यार हो गया है दुस्ते सैल भी प्लट देते हैं और इसी तरह हम दबाते हुए इसे बनाएंगे तो फ्रेंड्स अब जरू ट्रैक कीजेगा इसे और सवसके साथ खाएगा बहुत ही टेस्टे लगएगा से जवान चट्ली के साथ आप चाहें तो मीड आदो वे तो माइटव केसास्त खाएगये यह रोटी बहुत सواदिष्ट भंधी है बहुत सवादिश्ट लगतं है और बच्चे भीस फ्रेंड्स तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक यू फ्रेंड्स